हेलो एब्रीबरन आप देख रहे हैं दसारा शो दसारा शो में आपका स्वागत है द्यू में कौन के लड़ू खाना है सेहत मत जाने इसे बनाने की रेसिपी जैसे रोजाना के खाने में कुछ ऐसे शामिल किया जाए जो शरीर को अंदर से कर्म रखे और आपको बीमार होने से बचाए पैसे आपने ध्यान दिया होगा कि घरों में मम्मी लोग अक्सर गोन के लड़ू बनाया करती थी ये लड़ू खाने में स्वादिश होने के साथ सेहत के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं लेकिन अगर आपको इन लड़ू को बनाने की रेसिपी नहीं पता तो जान लें ये रही सबसे आसान सी रेसिपी गोन के लड़ू बनाने की तो चलिए सारा के साथ गोन के लड़ू बनाने की सामगरी तीन टेबल स्पून खाने वाले गरम गोन साड़े चार टेबल स्पून खी एक कप घीव का आटा आधा कप चीनी पाउडर आधा चमच इलाइची पाउडर डीफ्राई करने के लिए देसी घी कोन की लड़ू बनाने की विधी किसी चोड़े बर्तन में तीन चमच और आधा चमच देसी घी गरम करें फिर इसमें आटा डालकर भूने ध्यान रहे कि भूनते समय आज बिल्कुल भी धीमी हो जिसे की आटा जले नहीं एक बार आटा जब सुनहरा हो जाए तो गैस बंद करें इसे किनारे हटा कर रखतें कढ़ाई में देसी घी गरम करें फिर इसमें गोन को तलें तलते समय गोन घी में अच्छे से डीप फ्राई हो जाए गोन जब तल जाएंगे तो वो फूल कर मोटे हो जाएंगे और फलकी हो जाएंगे एक बरतन में पिसी चीनी तले हुए गोन इलाइची पाउडर बचा हुआ घी बुना हुआ आटा मिला ले इस सारे मिक्षोर को मिला कर हातों में घी लगा कर छोटे छोटे लड़ू के आकार में बांध ले रोजाना एक लड़ू का सेवन ठंद से तो बचाएगा ही साथ ही शरीर को अंदर से मजबूदी बनाएगा लगातार अपटी ट्रेहने के लिए बने रही है दसारा शो के साथ सारा फिर लेके आई कि आपके लिए कुछ खास तब तक के लिए अलविदा झालविदा